नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम आपके लिए जिमीकंद की बहुत ही बढ़िया और आसान रेसिपी लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको जिमीकंद की छाछ में खट्टी सब्ज़ी बनाना बताएँगे। तो उससे पहले हम जिमीकंद खोद लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर कृष्णा जिमीकंद खोद रहा है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ये देखिए, कृष्णा जो है जिमीकंद खोद रहा है। इस प्रकार से खोदना पड़ता है जिमीकंद को। और ठंड आते ही जिमीकंद के जो पेड़ होते हैं ना, वो सूख जाते हैं, तो इसलिए हमें पहचान करके जो है जिमीकंद खोदना रहता है। नहीं तो जो कुदाल या फिर गेती से खोदते हैं ना, तो जिमीकंद जो है कटने का डर रहता है। तो ये देखिए, और ये देखिए आप देख सकते हैं जिमीकंद निकल आया है, ये देखिए। और ये देखिए दोस्तों, जिमीकंद निकल आया है, कटा नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि जो पेड़ था जिमीकंद का वो कृष्णा ने अच्छे से देख लिया था और उसको उखाड़ करके साइड में करके फिर जिमीकंद खोदा था। और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जिमीकंद में जो आँखें होती हैं, यानी जो छोटे-छोटे गठान जैसी लगी होती हैं, इनको कृष्णा ने तोड़ दिया है ताकि वो डबल से गाड़ देगा मिट्टी में और एक नया जिमीकंद उगी आएगा। तो हम ये जो जिमीकंद में लगी रहती है ना छोटी-छोटी गठानें, इनको आँख बोलते हैं। तो इसलिए ये देखिए कृष्णा ने तोड़कर जो है इसी गड्ढे में गाड़ दी हैं ये आँखें, यानी जो गठान होती हैं छोटी-छोटी वो गाड़ दी हैं। तो चलिए दोस्तों, जिमीकंद निकल आया है और इसको ले चलते हैं घर पे सब्जी बनाने के लिए। तो दोस्तों, हम घर पे आ गए हैं और घर पर आकर हमने जो है जिमीकंद को अच्छे से धो लिया है। तो दोस्तों, आज हम जिमीकंद को सेक कर नहीं, उबाल कर इसकी सब्ज़ी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कुकर लिया है और कुकर में हम इस जिमीकंद को रख देंगे, ये देखिए इस प्रकार से, और इसमें डाल देंगे पानी। तो दोस्तों, हमें कुकर में इतना पानी डालना है कि जिमीकंद अच्छे से डूब जाए, तभी ये अच्छे से उबलेगा। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने इतना पानी डाल दिया है, मतलब जिमीकंद अच्छे से पानी में डूब रहा है। अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर इसमें आठ से दस सीटी तक लगवा लेते हैं और फिर चेक कर लेंगे। अगर नहीं उबलेगा तो एक दो सीटी और लगवा लेंगे। तो दोस्तों, जिमीकंद उबल रहा है तब तक हम लहसुन प्याज तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने दस से बारह सीटी लगवा ली है। अब हम चेक कर लेते हैं जिमीकंद उबला है या नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, हाथ से दबाकर चेक करेंगे पहले। तो ये देखिए अच्छे से दब रहा है ये, लेकिन अभी हम इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि ये अच्छे से उबला है या नहीं उबला है। तो यहाँ पर मैंने अगरबत्ती की जो डंडी होती है यानी जो सीख होती है अगरबत्ती की, वो ली है और इसको हम इस प्रकार से छेद कर देख लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अगरबत्ती की डंडी अंदर तक चली गई थी आसानी से और इस डंडी में बिल्कुल भी जिमीकंद नहीं चिपक रहा है, यानी जिमीकंद अच्छे से उबल गया है। तो दोस्तों, इस जिमीकंद को हमने पानी में से निकाल लिया है, यानी कुकर में से निकाल लिया है, थाली में रख लिया है। अब हम एक बार और चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये अगरबत्ती की सीख है, डंडी है। इसको चुबा कर देख लेते हैं जिमीकंद के अंदर तक कि ये आसानी से जा रही है या नहीं जा पा रही है। तो ये देखिए, दबाने पर तो ये अच्छे से दब रहा है, लेकिन एक बार फिर से चेक कर लेते हैं हम। तो देखा दोस्तों आपने, अगरबत्ती की डंडी आसानी से जिमीकंद के अंदर चली गई थी, यानी जिमीकंद बहुत अच्छे से उबल गया है। और ये देखिए, अब हम जिमीकंद के ऊपर का जो छिलका है वो उतार देते हैं, यानी जिमीकंद को छील लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने जिमीकंद को अच्छे से छील लिया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने टमाटर बारीक काट कर तैयार कर लिया है, प्याज बारीक काट लिए हैं, लहसुन को दरदरा पीस लिया है सिलबट्टे पर। आप चाहें तो इन सभी को जो है मिक्सी जार में डालकर बारीक पेस्ट बना सकते हैं। और हरी मिर्ची को हमें काटना नहीं है, इसी प्रकार से रखना है, खड़ी हरी मिर्च रखना है। अब हम जिमीकंद के छोटे छोटे पीस काट लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर इस प्रकार से हमें जिमीकंद को काट कर के छोटे छोटे पीस कर लेने हैं। और अभी ये जिमीकंद थोड़ा सा गीला है क्योंकि अभी अभी हमने उबाला है ना, तो इसलिए तो जिमीकंद के पीस करके हम या तो पंखे की हवा में रख देंगे सूखने के लिए, या फिर थोड़ी सी हल्की सी धूप में रख देंगे, जिससे कि इनका जो मॉइस्चर है, जो गीलापन है वो दूर हो जाए और उसके बाद फिर हम तलेंगे। तो दोस्तों, जिमीकंद काफ़ी बड़ा था तो इसलिए यहाँ पर मैं सूखी और खट्टी दोनों प्रकार की सब्ज़ी बनाऊँगी। तो इसलिए मैंने आधे के छोटे छोटे पीस कर लिए हैं और आधा जिमीकंद पीस करके मैं सूखी सब्ज़ी बनाऊँगी। तो आपको जितनी मात्रा में सब्ज़ी बनानी है, आप उस हिसाब से पीसों की मात्रा या फिर जिमीकंद की मात्रा को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने छाछ ली है और बेसन लिया है। तो छाछ खट्टी है तो इसलिए मैं जो है छाछ में थोड़ा सा पानी डाल लेती हूँ और आप छाछ की जगह दही भी ले सकते हैं। और यहाँ पर हम थोड़ा सा बेसन डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्योंकि दोस्तों छाछ हो या दही हो, अगर हम बेसन नहीं डालेंगे तो सब्ज़ी बनाते टाइम छाछ या फिर दही फट जाता है। तो इसलिए हमें ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। और यहाँ पर मैंने पानी डाल लिया है ताकि छाछ का खट्टापन दूर हो जाए, यानी ज़्यादा खट्टा ना रहे छाछ। और इस प्रकार से मैंने थोड़ा सा बेसन डाल लिया है। और ये देखिए, यहाँ पर मैंने घोल भी तैयार कर लिया है। तो दोस्तों, अब जिमीकंद के पीस जो हैं अच्छे से सूख गए हैं, यानी हल्के से सूखे सूखे हो गए हैं। अब हम इनको तल लेते हैं। तो ये देखिए, तेल गर्म हो गया है। तो मैंने यहाँ पर जिमीकंद के जो पीस हैं वो डाल दिए हैं तलने के लिए। और इनको थोड़ी सी धीमी आंच पर तलना है, ज़्यादा तेज़ आंच पर नहीं तलना है, नहीं तो जो है ये ऊपर से तो अच्छे से तला जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। याद रहे दोस्तों, जिमीकंद को हमें अच्छे से तलना है, कच्चा नहीं रखना है। और अगर आप सूखी सब्जी बना रहे हैं, तरी वाली बना रहे हैं पीस करके जिमीकंद को, तो भी आपको अच्छे से तल लेना है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रखना है। उबालें या फिर सेकें, अच्छे से आपको उबालना है, अच्छे से सेकना है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जिमीकंद के जो पीस हैं उनको हमने अच्छे से तल लिया है, आप देख सकते हैं सुनहरा होने तक तल लिया है और ये अंदर से अच्छे से तला गए हैं, बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहे हैं। तो दोस्तों आपको भी इसी प्रकार से तलना है, धीमी आंच पर, ज़्यादा तेज़ आंच पर नहीं तलना है। तो दोस्तों आप अपने हिसाब से जो है जितनी सब्ज़ी बना रहे हैं उस मात्रा में तल सकते हैं जिमीकंद के पीस। और यहाँ पर मैंने मसाला तैयार कर लिया है, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक। तो इन सब की मात्रा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर जीरा, राई, हींग ली है, टमाटर काट लिया है और यहाँ पर प्याज, अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट और ये सारे सामान जो है तैयार कर लिए हैं मैंने। तो दोस्तों यहाँ पर तेल गरम हो गया है। अब हम डाल देते हैं इसमें आधा चम्मच राई। राई को अच्छे से चटकने देंगे। अब डाल देते हैं इसमें आधा चम्मच जीरा, ये देखिए, और इसमें डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच हींग। हींग से बहुत बढ़िया स्वाद आता है। अब डाल देते हैं हम प्याज। अब डाल देते हैं इसमें हम लहसुन का पेस्ट और अदरक का पेस्ट, जो हमने दरदरा किया है, बारीक नहीं किया है। और यहाँ पर हरी मिर्च हम खड़ी ही डालेंगे, काटेंगे नहीं बारीक, और इनको सुनहरा होने तक भून लेंगे। तो लहसुन प्याज अच्छे से सुनहरे हो गए हैं। अब हम डाल देते हैं इसमें तैयार किया हुआ मसाला। तो ये देखिए, इसमें मसाला थोड़ा रह गया था तो पानी डालकर हमने और डाल दिया है और इसको तेल छोड़ने तक अच्छे से भून लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मसाला अच्छे से भुन गया है। अब हम डाल देते हैं इसमें कटे हुए टमाटर और इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अच्छे उबलने देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, टमाटर अच्छे से उबल गए हैं और अब डाल देते हैं हम इसमें घोल, जो छाछ में बेसन डालकर हमने घोल तैयार किया है वो, और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक उबाल आने तक इसको उबलने देते हैं और उसके बाद इसमें जिमीकंद के पीस डालेंगे तले हुए। तो ये देखिए दोस्तों, छाछ में अच्छे से उबाल आने लगा है। अब हम जिमीकंद के पीस डाल देते हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और कुछ देर के लिए हम इनको और अच्छे से उबलने देते हैं। दोस्तों तीन से चार मिनट हो गए हैं, सब्जी बनकर तैयार है। अब हम गैस बंद कर देते हैं और कढ़ाई को नीचे उतार कर सब्जी को दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक कटोरे में हमने जिमीकंद की खट्टी सब्जी निकाल ली है और ये देखिए बहुत ही बढ़िया इस सब्जी में खुशबू आ रही है। अब हम इसमें डाल देते हैं कटा हुआ हरा धनिया।
तो ये देखिए यहाँ पर हम धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और धनिया डालते से ही बहुत ही बढ़िया इसमें खुशबू आ रही है। तो दोस्तों, बहुत ही आसान है जिमीकंद की छाछ में या दही में खट्टी सब्ज़ी बनाना। आप छाछ की जगह दही भी इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रोसेस सेम रहेगी। यानी जैसे हमने छाछ में बनाई है, वैसे ही दही में ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं छाछ में हमने जिमीकंद की खट्टी सब्ज़ी बनाकर तैयार कर ली है, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो दोस्तों, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।